Hello friends, welcome back to my channel the Flavour Feast. आज हमारा डिश है Fried fish salad, जिसको Mach makha भी बोलते हैं Bengali में।
फ्रेंड्स, आप ये डिश बनाने के लिए कोई भी फ़िश यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे रोहू फ़िश लिया है। हम लोग जब ऑनलाइन फ़िश ऑर्डर करते हैं या तो मार्केट से फ़िश लाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, कुछ-कुछ जो फ़िश पीसेस है वो बहुत ही छोटा-छोटा हो जाता है, इक्वल पीसेस नहीं होते हैं और ऐसा होता है कि आप इसको कोई भी डिश में यूज़ भी नहीं कर सकते हैं। वैसे तो आप ऑफकोर्स कोई भी अच्छा फ़िश पीसेस भी यूज़ कर सकते हो बड़े-बड़े, ये तो बस मैंने बताया कि मैं मोस्ट ऑफ द टाइम्स कब ये डिश बनाता हूँ। अभी मैं हल्का सा नमक और टर्मरिक पाउडर से फ़िश पीसेस को अच्छे से कोट कर लेता हूँ। नमक और हल्दी लगाने के बाद हम लोग फ़िश पीसेस को फ्राई कर लेंगे। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं या तो कम तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, एज you like. Fry कर लेने के बाद हम लोग जो फ़िश के कांटे वो अलग कर लेंगे। थोड़ा केयरफुली करना, नहीं तो चुभ सकता है हाथ में। फ़िश को एकदम श्रेडेड कर लेना है छोटे-छोटे टुकड़े में। वैसे मैं एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप फ़िश के जो पेट का जो पीसेस होता है, अगर वो वाला फ़िश पीसेस लेंगे तो बहुत आसानी से आप जो फ़िश के कांटे हो उसको अलग कर सकते हैं, ज़्यादा मेहनत करने का ज़रूरत है नहीं। तो यहाँ पे मैंने सारे फ़िश पीसेस से कांटे को अलग करके रख दिया। अभी मैंने यहाँ पे प्याज, मिर्ची, लहसुन और धनिया पत्ता ले लिया। ये सारी चीज़ों को हम लोग फ़िश के साथ मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ Onion लिया था, लंबे लंबे स्लाइसेस में पीस करके। उसके बाद मैंने दो तीन Green chilies ले लिया था, जैसे आप तीखा खाते हो। मैंने यहाँ पे चार पाँच Garlic के क्लोव्स लिया था चॉप करके, और मैंने लिया आधा कप जैसा धनिया के पत्ते। दोस्तों, आप लोग एक रेड चिली को रोस्ट करके भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, बहुत अच्छा एक फ्लेवर ऐड करता है। मैंने ऐड नहीं किया यहाँ पे। उसके बाद नमक ऐड कर लेते हैं स्वाद अनुसार। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ आधा टेबल स्पून Mustard oil. ये optional है, इसका जो एक स्ट्रॉन्ग, अ, फ्लेवर ऐड होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो ऐड मत करिए, ज़रूरी नहीं है। अभी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सब कुछ, ध्यान से मिक्स करना। हो सकता है कि एक दो छोटे छोटे जो फ़िश के कांटे रह जाएगा तो आपके हाथ में लग सकता है। तो दोस्तों, एक सलाद टाइप का रेसिपी है जो बहुत अच्छा लगता है खाने में और हेल्दी भी है और बनाने में तो बहुत ही कम टाइम लगता है। इसको हम लोग एज ए साइड डिश भी खा सकते हैं या तो चावल के साथ डायरेक्ट भी खा सकते हैं। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। आप ज़रूर ट्राई करिए ये डिश। देखा कि घर में कितना सिंपल Ingredients यूज़ करके कितना आसानी से हम लोग बहुत अच्छा एक डिश बना सकते हैं। अगर ये डिश आपको अच्छा लगे तो आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।